हेलो एवरीवन, इस वीडियो में बात कर लेते हैं oil and natural gas limited की। क्विकली analysis देख लेते हैं। चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ONGC में आज बहुत अच्छा मोमेंटम देखने को मिला है और बुलिश स्टॉक रहा है। सेलिंग आज देखने को मिली है जो अपन को, वो आज रही है 224 के अराउंड और 225 is the psychological level. बाकी आप देखें तो स्टॉक में आज पाँच से छः परसेंट की बढ़त देखने को मिली है। क्यों मिली है पहले वो समझ लेते हैं। यहाँ आप देख रहे हो कि India's ONGC hits more than eight and half year high और यहाँ पे share of state run oil and natural gas corporation up as much as 5.6 percent at two twenty three point eight zero rupees. इसके बाद Goldman Sachs downgrades ONGC to sell from neutral, citing risk to earning and less compelling value valuation after the recent rally. And the second thing आप देखें, oil prices rises 2% on Friday as US UK carry out air and sea strike on Houthi military targets in Yemen. इसी वजह से आप देखें जितने भी oil and natural gas companies के stocks हैं वो आज थोड़े बुलिश देखने को मिले हैं, क्योंकि वहाँ पे आप देखें कि जितना भी ओशियंस के अराउंड चल रहा है, हौती रेवल हैंगे जहाँ पे ये गल्फ़ के रीजन्स हैं, यहाँ पे काफ़ी इशू चल रहा हैगा और वो ज़्यादातर जितनी भी हैं शिप्स हैंगी, बड़े बड़े कंटेनर्स हैं, शिप कंटेनर, वो हाईजैक कर रहे हैं। इस वजह से यहाँ पे थोड़ा ऑयल और ऑयल और नेचुरल गैस के जो stocks थे वो थोड़ा कहीं ना कहीं कंप्रेशन देखने को मिल रहा था। इसीलिए आप देखेंगे अगर तो स्टॉक यहाँ भी समझ आ रहा होगा, यहाँ पे बुलिश हुआ, फिर ये न्यूज़ आ गई फिर से हौती मिलिट्री की, तो स्टॉक फिर से बुलिश बियरिश हो गया था। अब फाइनली फिर से स्टॉक ने आज बुलिशनेस पकड़ी और ब्रेकआउट भी दिया यहाँ ट्रेंड लाइन का, क्योंकि स्टॉक चैनल के अंदर चल रहा है। तो यहाँ पे आप देखेंगे ये कुछ ऐसी फॉर्मेशन बनती हुई नज़र आ रही थी स्टॉक में, इसी फॉर्मेशन के साथ स्टॉक ऊपर जा रहा था। तो चैनल में ऊपर ये रेजिस्टेंस बन रही थी और नीचे सपोर्ट। तो यहाँ आज अपन को सेलिंग देखने को मिली 225 के करीब, because psychological level near by था। बायर्स एक्टिवनेस सबसे ज़्यादा रही 213 के आसपास। 213 कर सस्टेन करने के बाद स्टॉक में आज बुलिशनेस देखने को मिली है। तो बाय टुमारो अगर स्टॉक चलेगा, सॉरी बाय मंडे, तो अपना जो लेवल्स रहेंगे आने वाले दिनों में, अब आप स्टॉक में ज़्यादा हाँ, तेज़ी मत समझिए, स्टॉक आप पाँच से छः पॉइंट पॉइंट बढ़ाते जाइए, आपको टारगेट्स अचीव होते जाएंगे। तो यहाँ पे आपका जो नेक्स्ट टारगेट 230 होगा, 230 के बाद आप मान लीजिए 235, 36, ऐसे ऐसे करके आप 250 तक के टारगेट आंकड़े बना लीजिए। अब पाँच पॉइंट इसलिए बोल रहा हूँ लेने के लिए क्योंकि पाँच पॉइंट ईजी रहता है टारगेट एक्यूमुलेट करना, और साथ ही साथ आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस भी शिफ्ट कर लेते हैं उसके साथ, तो कहीं ना कहीं आपके रिटर्न्स ऑलरेडी बुक हो जाते हैं। और दूसरी चीज़ आपकी साइकोलॉजिकल अच्छी रहती है, वेल बिहेव्ड रहती है और वेल स्टेबलाइज रहती है, क्योंकि आपको ये रहता है कि ऑलरेडी मेरे पास पाँच सात परसेंट रिटर्न आ गया और ट्रेलिंग स्टॉप लॉस है संभालने के लिए, कोई रिटर्न अनस्टेबिलिटी नहीं आती है। तो ये तो हुई ऊपर की बात। बात करें कि सपोर्ट्स कहाँ रहेंगे स्टॉक में, तो अगर by any means stock unstable होता है, साइडवेज होता है, क्योंकि स्टॉक ने आज तेज़ी दिखाई है तो साइडवेज या पुल बैक का मोमेंटम बन सकता है। तो अपना पहला सपोर्ट नीचे की दिशा में रहेगा, वो 221 पे रहेगा। नेक्स्ट ना वो रहेगा ट्रेंड लाइन के ऊपर 218 के पास यहाँ पे, और तीसरा सपोर्ट जो अपना आएगा वो रहेगा ट्रेंड लाइन के अंदर 215।
तो ये हो गए अपने तीन सपोर्ट्स नीचे की दिशा में, ये वाले, और ऊपर ये अपने टारगेट्स या फिर रेजिस्टेंस। तो ऐसे चलने वाला है अपना ONGC आने वाले दिनों में। तो होपफुली अब यहाँ मैंने सारी चीज़ें क्लियर कर दी होंगी, कैसे स्टॉक चलेगा, क्या मोमेंटम रहेगा और आज क्यों भागा है। तो वीडियो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। This is me Shubham Yadav signing off.